हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है इस वीडियो में। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि मुझे मेरे एक रिसेंट वीडियो जो मैंने तीन साल पहले अपलोड किया था उस पर कमेंट आने शुरू हो चुके हैं और उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेरी मुझे इंस्टाग्राम पे और कुछ व्हाट्सएप के थ्रू आ रही हैं। आ, वीडियो था S S P Q virus या P P S Q virus, इस तरह का एक वायरस है जो कंप्यूटर में आ जाता है जिससे कंप्यूटर की सारी files, J P G, videos, documents, हर तरीके की फाइल जो है वो इन्फेक्टेड हो जाती है। उसके साथ एक नई एक्सटेंशन जुड़ जाती है, उसका नाम कुछ भी हो सकता है, एस एस पी क्यू या पी पी एस क्यू करके। तो मेरे साथ तीन साल पहले ये हुआ था और तब उसके अंदर फाइल के अंदर आपको एक छोटा सा नोट भी मिलता है कि अगर आप इसको फाइल्स को डिक्रिप्ट करना चाहते हो तो आपको इतना पे करना पड़ेगा। It's like a ransomware और समथिंग लाइक that. तो तीन साल पहले जब मेरे साथ हुआ था मैं भी बहुत ज़्यादा डर गया था और मैं पे करने भी वाला था, लेकिन फिर मैंने एक सोल्यूशन ढूंढ लिया था। एक डिक्रिप्टर है जिसकी मदद से मैंने अपनी कंप्यूटर की जितनी भी फाइल्स थी वो सारी डिक्रिप्ट की थी। और वो जब मैंने तीन साल पहले वीडियो बनाया था उसमें मैंने शेयर भी किया था वो डिक्रिप्टर। तो आज जब क्वेरीज आ रही हैं तो मैं बता दूं कि वो तीन साल पहले मैंने उसका लिंक जो मैंने था वीडियो के नीचे डाला हुआ था, आ, तो वो वहाँ से डिक्रिप्ट की थी मैंने फ़ाइल, वो आपको डाउनलोड भी कर सकते हो। लेकिन अभी क्वेरीज आ रही है कि उससे नहीं हो रहा है, तो मैं वो आपको अभी यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ कि वो चल रहा है और अच्छे से काम कर रहा है। आप उसके ज़रिए से अपनी जितनी भी फाइल हैं जो इनक्रिप्ट हो चुकी हैं, जो वायरस है, जो एस एस पी क्यू वाला वायरस या पी पी एस क्यू वाला वायरस या वी वी एन एम, जो भी जिसी भी तरह का वायरस है उसको आप सारी फाइल्स को आप निकाल सकते हो। लेकिन एक बात याद रखना कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, क्योंकि ये एक एक सिंगल फाइल को नहीं डिक्रिप्ट करता, ये पूरी की पूरी पार्टीशन को डिक्रिप्ट करता है। इसीलिए आपको दो पार्टीशन बनानी पड़ेंगी, एक पार्टीशन जो खाली रहेगी, सेकंड पार्टीशन जिसमें आपका डाटा रिकवर होके उसमें जाएगा। तो ये कैसे करना मैं आपको बता देता हूँ। आ, आ जाते हैं सीधा सीन पे, ठीक है। तो गाइस इसको तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक भाई ने मुझे बोला था कि आ, उसकी एक फ़ाइल मैंने ऑलरेडी एक बार करके भी देखा, वो डिक्रिप्ट हो चुकी है। तो आप भी कैसे कर सकते हो मैं बता दूं आपको। आ, जो मैंने सॉफ्टवेयर दिया था उसका नाम था S S P Q decryptor. तो एक और सॉफ्टवेयर है जिसका लिंक मैं अभी आपको वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जिससे आप वो कर सकते हो, ठीक है। तो आपको वो डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड का जो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा उससे डाउनलोड कर लेना, उसके बाद उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना, यहाँ से एक्सट्रैक्ट here. जब आप उसको कर लोगे तो आपको एक ये फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। इसके अंदर आपको ये नीचे एक ये वाला जो है ये एप्लीकेशन, इसको ओपन करना है, ठीक है। इसको आपको ओपन कर लेना है बस। यहाँ पे आके गाइस आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक जो ड्राइव है इसके अंदर, जैसे आप यहाँ पे आ, सारी ड्राइव आ, आ जाती है, जैसे मेरी एक पाँच सौ जी बी वाली ड्राइव है और एक दो सौ चालीस जी बी वाली ड्राइव है। जैसे ये पाँच सौ जी बी वाली ड्राइव मैंने सेलेक्ट कर ली है, इसके अंदर पार्टीशन है, जैसे कि ये एक टू हंड्रेड जी बी का, दो सौ इकहत्तर जी बी, पचास जी बी, सात जी बी। ये इस समझ लो कि इसके अंदर सारी की फाइल, सारी फाइल जो है वायरस वाली फाइल्स हैं। तो आपको क्या करना है कि सारी वायरस वाली फाइल को आपको एक जगह पे इकट्ठा करना है, किसी भी एक पार्टीशन के अंदर आपको इकट्ठा कर लेना है, ठीक है। मान लो मैंने वायरस वाली सारी फाइल्स को इस वाले फोल्डर के अंदर, यूट्यूब वाला जो फोल्डर, इसके अंदर इकट्ठा कर लिया, ठीक है। इसके अंदर इकट्ठा करने के बाद आप नीचे आ जाना यहाँ पे फाइल फॉर्मेट्स में। यहाँ पे ऑलरेडी सारे फॉर्मेट्स दिए हुए हैं कि आपको आपकी फाइल्स, जैसे वीडियोस फाइल हैं या आपकी फ़ोटोज़ फाइल हैं, कौन-कौन सी फाइल को उसको सर्च करेगा और किन-किन फाइल को वो रिकवर करेगा। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप सारे ही टिक कर सकते हो। अगर आप सारे टिक नहीं करना चाहते तो आप एक एक करके टिक कर सकते हो, लाइक जेपीजी फाइल हो गई या फिर आपकी वीडियो फाइल हो गई। तो यहाँ पे मैं वीडियो फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ। मुझे कौन-कौन सी वीडियोस फाइल होती थी, M P, M P four, M four, M P G, text file, document file, जिस तरह की भी आपकी फाइल्स है ना, सारी की सारी जो है यहाँ पे आप रिकवर कर सकते हो। आ, जैसे कि अभी मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये रहा M P three, M P G, P, M O V, M K V, जितने भी वीडियो फॉर्मेट है मैं सभी को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मान लो आपके वीडियोस जो हैं वो हो चुके हैं या आपके डॉक्यूमेंट्स फाइल हैं वो हो चुकी हैं, तो आप अपनी जितने भी वीडियोस हैं वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसको आपने सिलेक्ट कर लिया वीडियोस वाले सिलेक्शन को, फिर इसको ओके कर देना और उसके बाद ब्राउज से जाके एक खाली फोल्डर जिसके अंदर कोई भी डेटा नहीं है वो आपको एक सिलेक्ट कर लेना कि आपका खाली फोल्डर कौन सा है जिसके अंदर आप अपना जो सारा डेटा है वो आप रखने वाले, ठीक है। मेरे अंदर मैं यहाँ पे यूट्यूब वाले फोल्डर के अंदर जहाँ से डाटा उठा रहा हूँ उसी के अंदर ही वापस से डिक्रिप्ट होगा फाइल, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। बस इतना काम करने के बाद आपको ये सर्च वाले बटन पे नीचे क्लिक कर देना। अब ऑटोमेटिकली जितने भी आ, फाइल होंगी, वीडियोस जितनी भी फाइल होंगी जो इनक्रिप्ट हो चुकी है, जिनके साथ वायरस वाली जो एक्सटेंशन है वो जुड़ चुकी है, वो सारी की सारी फाइल ऑटोमेटिकली डिक्रिप्ट होना शुरू हो जाएंगी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑलरेडी डिक्रिप्ट पांच फाइलें जो वीडियोस फाइल थी वो डिक्रिप्ट हो चुकी है। मूवी वाली एम के we file, जितनी भी फाइल्स होंगी वो अपने आप जो है रिकवर होनी शुरू हो जाएंगी। मैं बता दूं इस काम को टाइम लगता है। अभी मेरा ये मेरे ख्याल से उस वाले फोल्डर में ज़्यादा डेटा नहीं था, तो फिर भी एक पार्टीशन जो सौ जी बी की होती है वो पूरी की पूरी पार्टीशन को सर्च करता है, तो इस सॉफ्टवेयर को टाइम लगता है। आप इसकी मदद से अपना डेटा वापस से पूरा का पूरा रिकवर कर सकते हो। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कई बार ऐसा होता है जब आप अपनी जो फाइल्स हैं वो सारी वहाँ से जो एक्सटेंशन जहाँ से मैंने सिलेक्ट की है वहाँ से अगर आप एक्सटेंशन सेलेक्ट करोगे, अगर आपने ऑल एक्सटेंशन सेलेक्ट कर ली तो विंडोज़ के अंदर भी कई तरह की T X T file, documents file, बहुत तरह की फाइल्स होती हैं, वो उनको भी इनक्रिप्ट कर देगा, जिसकी वजह से आपका जो पूरा जो फोल्डर है जिसके अंदर आप अपना डाटा रिकवर करके रख रहे हो वो पूरा फिर से भर जाएगा। तो इसलिए जो जो आप पर्टिकुलर है लाइक जेपीजी, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, वो वाले फॉर्मेट्स जो भी हैं वो आपको सिलेक्ट कर लेने हैं, ठीक है। उसके लिए आप अपनी जो वायरस वाली फाइल है उसको चेक कर लेना, उसकी एक्सटेंशन क्या थी, एम फोर थी, एम पी जी, वही वाली एक्सटेंशन जो है अपने फॉर्मेट के अंदर सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद दैट्स इट, बाकी का प्रोसेस आपने मैंने बता दिया, वैसे कर लेना, ठीक है। ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, मैं आपको बताने के लिए कर रहा था। सोलह परसेंट, सात परसेंट हो चुका है, ट्वेंटी फाइल ऑलरेडी फाउंड हो चुकी है, बाकी की भी हंड्रेड परसेंट कर देगा, तो एक घंटा भी लग सकता है और आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। कंप्यूटर अगर आपका टू जी बी रैम, इसमें सोलह जी बी रैम है मेरे वाले पीसी, दैट्स वाई ये इतना जल्दी कर रहा है। आपके कंप्यूटर में अगर टू जी बी रैम है, फोर जी बी रैम है, तो उसको इससे चार गुना ज़्यादा टाइम लगेगा। या तो अगर आपकी रैम सोलह जी बी है या आठ जी बी, आठ जी बी कम से कम, तो आई थिंक इससे दो गुना टाइम तो लगेगा लगेगा। तो इस तरीके से आप इसको डिक्रिप्ट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं इसको क्विट कर देता हूँ, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। जो आपकी फाइल्स हैं, जैसे अभी मैंने हमने किया है, तो मैंने यूट्यूब वाले फोल्डर के अंदर यहाँ पे रखी थी फाइल, देखो ये रीकअप करके एक फोल्डर बन जाएगा, इसके अंदर आपकी जितनी भी जेपीजी फाइल्स थी ये रिकवर हो चुकी है, ठीक है। अब मेरे आई थिंक मेरे उस वाले फोल्डर के अंदर कोई भी ऐसी जेपीजी फाइल नहीं थी जो सॉरी वीडियो वाली फाइल नहीं थी जो ज़्यादा बड़ी हो। ये डॉक्यूमेंट्स फाइल या जो विंडोज़ की फाइल थी, सिर्फ उन्हीं फाइल्स को इन्होंने उठाया है, ठीक है। तो ये आपकी फाइल्स हैं। आई थिंक मेरे इस वाले फोल्डर में कोई भी ऐसी वीडियो फाइल नहीं थी जो चली नहीं। अदरवाइज़ आपकी जितनी भी फाइल्स होंगी आप उनको चला सकते हो और इसी तरीके से आप उनको आ, पहले ट्राई करना, अगर आपकी फ़ोटोज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो सिर्फ फ़ोटोज़ फ़ोटोज़ कर लेना, तो आपकी फ़ोटोज़ भी बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगी। मेरे इस वाले फोल्डर के अंदर कोई भी वीडियो फाइल नहीं थी, ये सब फाइल्स कंप्यूटर ऑपरेटेड थी जो कंप्यूटर में थी, वही वाली फाइल्स डिक्रिप्ट कर दी है। इसी तरीके से आप भी अपनी फाइल्स को डिक्रिप्ट कर सकते हो। तो अगर कोई और भी अगर नहीं हो रही है तो एक बार फिर से आ, वीडियो को दोबारा देख लेना, थोड़ा समझ लेना, नहीं समझ में आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर। और वीडियो अगर आपके थोड़ा भी हेल्पफुल हुआ हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट और दूसरे लोगों के साथ शेयर भी करना। और आइंदा से आप जो पायरेटेड सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, जिस जो आपको ऑनलाइन क्रैक वर्जन सॉफ्टवेयर, उनसे बच के रहो, सब उसी का कमाल है। जो आपका जो पूरा डेटा है वो जो क्रिप्ट हुआ है उसी की वजह से होता है, तो पायरेटेड सॉफ्टवेयर से बच के रहो। विंडो डिफेंडर कंप्यूटर का ऑलवेज।